हेलो दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल क्राइम स्टोरी पर स्वागत करती हूँ। आज की हमारी कहानी एक ऐसे रेलवे स्टेशन की है जहाँ कुल बयालीस सालों तक ट्रेन नहीं रुकी और लोग इस रेलवे स्टेशन पर आना तो दूर, इसका नाम सुनकर ही डर जाते हैं। और इसका कारण थी एक लड़की। जिस स्टेशन को लोगों की सुविधा के लिए बनाया गया था, उस स्टेशन को एक लड़की ने वीरान कर दिया। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है पश्चिम बंगाल से। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता से 260 किलोमीटर दूर पुरुलिया ज़िले में Begunkodar गाँव है, जो कि पुरुलिया मेन सिटी से लगभग 35 से 40 किलोमीटर दूर है। 1960 में Begunkodar रेलवे स्टेशन यहाँ के लोगों के कहने पर बनाया गया था, क्योंकि इस गाँव से किसी को दूसरे राज्य में जाने के लिए पुरुलिया रेलवे स्टेशन जाना पड़ता था, जो कि Begunkodar गाँव से 42 किलोमीटर दूर था। करीब दो साल के बाद वहाँ पर एक रेलवे स्टेशन बनकर तैयार हो गया, जिसका नाम Begunkodar रेलवे स्टेशन रखा गया। साउथ ईस्टर्न रेलवे के रांची डिवीज़न में पड़ने वाले इस स्टेशन को सन 1960 में बनाया गया था। Begunkodar रेलवे स्टेशन को खुलवाने में संथाल की रानी की अहम भूमिका रही थी, जिसके बाद यहाँ के लोगों को शहर जाने के लिए ट्रेन पकड़ने के लिए 50 से 60 किलोमीटर दूर सफ़र करके नहीं जाना पड़ता था, बल्कि वे लोग Begunkodar रेलवे स्टेशन से ही ट्रेन पकड़कर शहर जाने लग गए थे। इसके साथ ही यहाँ के लोगों की मुसीबत भी ख़त्म हो गई थी, लेकिन उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक कुल पाँच साल चलने के बाद ही इस स्टेशन को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। 1967 में स्टेशन मास्टर हर रोज़ की तरह स्टेशन पर अपना काम कर रहे थे कि अचानक उन्हें सफ़ेद कपड़े में एक लड़की रेलवे लाइन पर दौड़ती हुई नजर आई। यह देख स्टेशन मास्टर डर गया और सुबह होते ही उसने यह बात गाँव वालों को बताई, मगर गाँव वालों ने उसका विश्वास नहीं किया और एक दिन सुबह स्टेशन मास्टर और उसका परिवार रेलवे क्वार्टर में मृत अवस्था में पाया गया। इन घटनाओं के बाद Begunkodar को भूतिया रेलवे स्टेशन कहा जाने लगा। वहाँ के लोगों का मानना था कि जैसे ही रात होती है Begunkodar रेलवे स्टेशन भूतों का स्टेशन बन जाता है और उन्हें सफ़ेद कपड़े में एक लड़की रेलवे लाइन पर दौड़ती हुई नजर आती है, जैसे वह ट्रेन का पीछा कर रही हो। कभी-कभी तो वह ट्रेन से भी आगे निकल जाती है। उस भूतिया महिला का लोगों में इतना डर हो गया था कि लोग स्टेशन में आने से भी डरने लगे थे। धीरे धीरे यहाँ लोगों का आना जाना बंद हो गया, यहाँ तक कि स्टेशन पर काम करने वाले रेलवे कर्मचारी भी डर के मारे भाग गए। कहते हैं कि जब भी किसी रेलवे कर्मचारी की Begunkodar स्टेशन पर पोस्टिंग होती तो वो तुरंत यहाँ आने से मना कर देता। यहाँ तक कि इस स्टेशन पर ट्रेनों का रुकना भी बंद हो गया था, क्योंकि डर के मारे ना तो कोई यात्री यहाँ उतरना चाहता था और ना ही कोई स्टेशन पर ट्रेन में चढ़ने के लिए आता था। इसके बाद पूरा का पूरा स्टेशन ही सुनसान हो गया।
कहते हैं कि इस स्टेशन पर भूत की बात पुरुलिया ज़िले से लेकर कोलकाता और यहाँ तक कि रेलवे मंत्रालय तक भी पहुँच चुकी थी। यह भी कहा जाता है कि उस वक्त जब भी कोई ट्रेन इस स्टेशन से गुजरती थी तो लोको पायलट ट्रेन आने, स्टेशन आने से पहले ही ट्रेन की गति को बढ़ा देते थे ताकि जल्द से जल्द वो स्टेशन को पार कर सके। यहाँ तक कि ट्रेन में बैठे लोग भी स्टेशन आने से पहले ही खिड़की दरवाजे सब बंद कर लेते थे। स्टेशन पर आने से लोग इस कदर डरने लगे थे कि बयालीस साल तक स्टेशन को बंद कर दिया गया, यानी बयालीस साल तक यहाँ एक भी ट्रेन नहीं रुकी। हालाँकि साल 2009 में जब MamtaBanergee रेल मंत्री बनी, तब उन्होंने स्टेशन को दोबारा से शुरू किया वहाँ के लोगों के कहने पर। लेकिन शाम पाँच बजे के बाद ना ही कोई यात्री और ना ही कोई रेलकर्मी इस स्टेशन पर रुकता था। लोग इतना डरते थे कि शाम होते ही यहाँ से भाग जाते थे। लोगों के जल्दी स्टेशन खाली करके जाने के बाद यह जुर्म की वारदातें भी बढ़ने लगी। शहर में रहने वाले कई लोग यहाँ एडवेंचर के लिए आते थे, मगर उनके डर का फ़ायदा उठाकर उनके साथ लूटपाट जैसी घटनाओं को अंजाम दिया जाता था। मगर कुछ लोगों ने इस स्टेशन इस स्टेशन का सच सामने ला दिया। 2017 की एक रिपोर्ट के अनुसार पश्चिम बंगाल विज्ञान मंच के नौ लोगों की टीम ने उसी साल यहाँ पुलिस के साथ रुकने की योजना बनाई। वो अपने साथ टॉर्च, कैमरे, कंपास आदि ये चीज़ें लेकर आए थे। उन्होंने मीडिया से बताया कि उनके उपकरणों में किसी भी तरह की पैरानॉर्मल एक्टिविटी दर्ज नहीं हुई थी, लेकिन रात के करीब दो बजे उन्हें झाड़ियों के पीछे से कुछ अजीबो-गरीब आवाज़ें सुनाई दी। जब उन्होंने रोशनी करके छानबीन की तो देखा कि कुछ लोग झाड़ी के पीछे खड़े होकर उन्हें डराने के लिए ऐसी आवाज़ें निकाल रहे हैं। उन्होंने उन लोगों की पकड़ने उन्होंने उन लोगों को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वे लोग भाग गए। इसके बाद उन लोगों ने यही अंदाज़ा लगाया कि लंबे वक्त से इस जगह पर लोग दूसरों को डराकर जुर्म को अंजाम दे रहे थे, लेकिन अब इस इलाके में पुलिस हमेशा तैनात रहती है। तो दोस्तों, यह थी हमारी आज की कहानी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और ऐसी ही वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।